हाय गाइस गाइस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप HDFC bank का स्टेटमेंट कैसे download कर सकते हैं। तो आपको क्या करना होगा, आपको वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखना है, वीडियो को मिस नहीं करना है। अगर आप वीडियो मिस करेंगे तो आप प्रोसेस समझ नहीं पाएंगे। तो आपके लिए इसको क्या करना होगा, आपको अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो यहाँ मैंने क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आप, आपको टॉप में एक सर्च बॉक्स, बॉक्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ टाइप कर लेना है HDFC net banking. तो आपको इस वेबसाइट को टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद आपको यहाँ देखने को मिलेंगी, यहाँ आपको फर्स्ट वेबसाइट देखने को मिली है। Then इसके बाद आपको सेकंड वेबसाइट देखने को मिल रही है net banking HDFC bank. तो आपको सेकंड वाली वेबसाइट पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपको उस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रेड में प्रोसीड now, तो आपको इस पर टैप कर देना है। तो मैंने इस पर टैप कर दिया। टैप करने के बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ हमें स्टेटमेंट download करने के लिए HDFC bank का हमारे पास customer ID होनी आवश्यक है। अगर आपको customer ID पता नहीं है, आप, आप HDFC bank की customer ID भूल गए हैं, तो मैंने इसके लिए वीडियो ऑलरेडी पहले से ही बना रखा है। तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रखा है, आप आप लिंक, लिंक पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं customer ID कैसे पता करें। customer ID यहाँ आपको फिलअप कर लेनी है। फिलअप करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा, welcome to HDFC net banking top में। Then इसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं log in to net banking, यहाँ आपकी customer ID जो आपने मेंशन करी यहाँ आपको शो हो जाएगी। ये मैंने ब्लर कर रखी है। Then इसके बाद आपको यहाँ देखने को मिल रहा है पासवर्ड। तो यहाँ आपको अगर पासवर्ड कंफर्म नहीं है तो आपको यहाँ फॉरगेट कर देना है। Then इसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ देखने को मिल रहा है यहाँ आपको use virtual keyboard for password, तो आपको इस पर क्लिक कर देना। अगर आपको शो करना है तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। पासवर्ड मेंशन करने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ, यहाँ ऑप्शन देखने को मिलेंगे अकाउंट समरी। Then उसके बाद आपको थर्ड ऑप्शन देखने को मिल रहा है इंक्वायरी, तो आपको इंक्वायरी पे क्लिक कर देना है। तो मैं इंक्वायरी पे क्लिक कर देता हूँ। इंक्वायरी पर क्लिक कर लेना है, तो मैं इंक्वायरी पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं view account balance, account statement current and previous month, और आपको जिस भी मंथ का निकालना है यहाँ आपको देखने को मिलेगा। आपको अगर फाइव ईयर का निकालना है स्टेटमेंट, आप फाइव ईयर का निकाल, लास्ट टेन ईयर का निकालना टेन ईयर का निकाल सकते हैं। तो इसके लिए हमें कुछ डिटेल मेंशन करनी होगी। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ हमें साइड में देखने को मिलेगा, यहाँ ये हमें टोटल अवेलेबल साइड में जो यहाँ आपको हमें सिलेक्ट कर लेना है। हमारा जो अकाउंट है वो यहाँ आपको अपना अकाउंट नंबर देखने को मिल जाएगा। Then आपका नेम, और यहाँ आपको सिलेक्ट करना है। मैं आपको बता देता हूँ आपको क्या सिलेक्ट करना है।
इंक्वायरी पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ आपको सेकंड ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ ये बहुत शॉर्टली दिख रहा है, यहाँ आपको देखना saving account customer can now receive their statement monthly by email for free. तो आपको यहाँ क्लिक कर देना है। तो यहाँ मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से सेविंग अकाउंट आपको देखने को मिलता है। इसके बाद आपको यहाँ साइड में देखने को मिलेगा इंक्वायरी, आपको फिर से इंक्वायरी पर क्लिक कर देना है। तो मैं इंक्वायरी पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको जिस भी आपको कितने ईयर का निकालना है अपना स्टेटमेंट, आपको यहाँ, यहाँ वन मंथ का निकालना है, लास्ट फाइव ईयर का निकालना, लास्ट टेन ईयर का निकालना है, या आपको फिक्स डिपॉजिट आपने जमा करा है उसका निकालना है, या चेक स्टेटस देखना है, वो आप यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ मुझे जो निकालना है अपना स्टेटमेंट, वहाँ मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ account statement current and previous month, पिछले मंथ का मैं यहाँ सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ देखने को मिलेगा, यहाँ आपको यहाँ select type of account, then इसके बाद आपको अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेना है, मिनी स्टेटमेंट, और आपको सिलेक्ट पीरियड, यहाँ आपको डेट मेंशन करनी होगी। तो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ सिलेक्ट टाइप ऑफ अकाउंट, आप किसका किस टाइप का आपका अकाउंट है, तो यहाँ आपको ऑप्शन देख रहा हूँ, यहाँ मेरा सेविंग एंड करंट, तो मैं सेविंग पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। देन अकाउंट नंबर आपको देखने को मिलेगा आपका, तो आपका अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेना है। देन इसके बाद आपको सिलेक्ट पीरियड, यहाँ आपको यहाँ डेट सेलेक्ट कर लेना। तो आपको यहाँ साइड में देखने को मिलेगा इंक्वायरी, आप जैसे ही इंक्वायरी पे क्लिक करेंगे तो हमें इंक्वायरी पे क्लिक कर दें। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ अकाउंट नंबर फर्स्ट में दें, अपना अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेना है। देन इसके बाद आप यहाँ डेट सेलेक्ट कर लेने में सिलेक्ट डेट रेंज कर लेता हूँ। देन इसके बाद आपको यहाँ किस डेट से किस डेट तक चाहिए वो आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ मैंने सेलेक्ट कर दिया। इसके बाद आपको देखने को मिलेगा सिलेक्ट फॉर्मेट, तो आपको इस पर टाइप कर देना है। तो मैं इस पर टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद यहाँ हमें कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी, टैक्स में चाहिए हमें, एम एस मनी में चाहिए, pdf में चाहिए, एक्सेल में चाहिए। तो यहाँ जो मुझे चाहिए वो pdf में चाहिए। जो मेरा स्टेटमेंट जो डाउनलोड होगा वो pdf में डाउनलोड होगा। तो मैं pdf सेलेक्ट कर देना। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं डाउनलोड पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं जो मेरा यहाँ pdf बन के आ चुकी है, जो मेरा जो स्टेटमेंट था वो डाउनलोड हो चुका है। तो आप इस तरीके से hdfc bank का स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.